हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haryana College admission 2021 open counselling के ऊपर। गाइस, जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर हमारी एक सीरीज चली हुई है जिसमें हम रोज़ एक वीडियो आपके लिए लेके आते हैं Open counselling के डाउट्स के ऊपर। तो गाइस, आज की वीडियो में आपका डाउट है कि यहाँ पर क्या हम Open counselling के रिगार्डिंग अपना कॉलेज और कोर्स चेंज कर सकते हैं या फिर एक से अधिक कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, आज की वीडियो में इसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे और Open counselling में आपका एडमिशन कहीं ना कहीं हो जाए, आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। सो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं आपके पहले डाउट के ऊपर कि क्या यहाँ पर आप कोर्स और कॉलेज चेंज कर सकते हो। तो गाइज हाँ, आप दोनों काम कर सकते हो। जैसे आपने पहले किसी कॉलेज के लिए अप्लाई किया था लेकिन आपका नाम नहीं आया मेरिट लिस्ट में, तो आप यहाँ पर अपने कॉलेज है वो चेंज कर सकते हो। दूसरा मैं बात करूँ कोर्स, जैसे कि आपने पहले बीए के लिए किया था, अब आप बीबीए करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो चेंज, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वहीं मैं बात करूँगा इस दूसरे डाउट के ऊपर, तो दूसरा डाउट है कि क्या एक से अधिक कॉलेज भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हाँ गाइस, बिल्कुल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपके पास पूरी की पूरी आपको चॉइस दी गई है, आप जितने भी कॉलेज यहाँ पर अप्लाई करना चाहो वो कर सकते हो। हाँ, लेकिन पाँच से कम करने हैं, ठीक है। बट यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है गाइस, जैसे आपने पहले किया था, ठीक है, यहाँ पर आपको सीरीज सही लगानी है कॉलेज की। और अगर आप मेरा ओपिनियन मानो तो भाई आप एक या दो कॉलेज में ही अप्लाई करो, वहीं आपका एडमिशन है हो जाएगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आपको चेक क्या करना है गाइज, Open counselling में सबसे बड़ा जो फैक्टर आता है जो आपका एडमिशन रोक भी सकता है और आराम से करवा भी सकता है, वो है लेफ्ट ओवर सीट्स या फिर वैकेंट सीट्स। आपको ये चेक करना है कि भाई इस कॉलेज में इस कोर्स के लिए इतनी सीट बची हुई है तभी उसमें अप्लाई करना है, ठीक है। जैसे कि मान लो आपको बीए करनी थी, अब आपने बीए चेक करनी है कि भाई इस कॉलेज में मैं अप्लाई करना चाहता हूँ, इसमें बीए की कितनी सीट बची हुई है, ठीक है। अगर उसमें कम है तो कोई और कॉलेज देख लो, उसमें कम है तो कोई और देख लो, ठीक है। लेकिन जिसमें ज़्यादा सीट्स हों उसमें ही अप्लाई करना है। अब इसका मतलब ये नहीं कि सभी ज़्यादा में कर लोगे तो फिर जो कम है वो क्या खाली पड़े रहेंगे, नहीं गाइज, उनमें भी एडमिशन होंगे। लेकिन आपको जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ भाई उनका एडमिशन कहीं ना कहीं हो जाए, उनको प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए आपको बता रहा हूँ कि आपको वही कॉलेज सेलेक्ट करने हैं जिनमें ज़्यादा सीट्स हो। और सीट कैसे पता चलेंगी वो यहाँ पर आपको कल या फिर परसों वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। अभी उसको ऑप्शन नहीं आया है सीट देखने का। सो गाइज आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे क्या करना है और आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, ईजिली आपका एडमिशन हो जाएगा। बस थोड़ा दिमाग से चलना है, थोड़ा यहाँ पर अलर्ट होकर चलना है, ठीक है। ऐसी कोई गलती नहीं करनी है जिससे आपके एडमिशन में दिक्कत आए। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कल किसी नए डाउट के साथ। आप अपना डाउट यहाँ पर ज़रूर कमेंट करें ताकि आपका भी डाउट है, आप भी लकी कमेंटर बन सकते हैं, हम यहाँ पर आपका डाउट भी पिक कर सकते हैं, ठीक है। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।